नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ओड़ो ट्रिप में आज काफी दिन के बाद मैं वीडियो बना रहा हूं करीब चार महीने हो गये और दिसंबर का महीना यह तो आज अपना प्लान बना है साउथ इंडिया ट्रिप का तो अभी हम जा रहे हैं कोएंबटूर त्रिशूर वायनाड तो मेरे एक फ्रेंड है आलोक और हम लोग जब हैदराबाद गये थे करीब एक साल पहले तो काफी वीडियो बने बनाया था इनके साथ और अभी यह बैंगलोर आए हुए हमसे मिलने और इनका भी प्लान बन गया है मेरे साथ भूमने का तो प्लान अभी यह है कि कि अभी हम यहां से निकल ला हैं और फास्टाइम आज मैं रात में ट्रेविलिंग करआँ जल्दी मैं जाता नहीं हूँ और एड करता हूं तो मेरा छोटा भाए रहता है हुसूर में तो यहां से हम लोग चल ला हैं दोनों लोग और हुसूर में वो मिलेगा उसके बाद वहां से निकलेंगे कोयम टूर के लिए बाकी टीटेश में रास्ते में आपको बताता हूं आएए चलते हैं तो दोस्तों फाइली हम लोग आ चुके हैं हुसूर और यहां पर मेरा भाई आ चुका है तो अबने पास अभी दो गाडिया है हैं टाटा पंच और बेलेनों और हम लोग सिर्फ दो गाडियों में जा रहे हैं और कुल मिलाकर हैं बारे लोग बारे ने 11 लोग तो पहले प्लान था तीन गाडियां आने का मैं अपनी कार नहीं लाया क्योंकि मेरा भाई अभी उतना कंफरेबल नहीं है हिली स्टेशन पर चलाने के लिए और इशा फाउंडेशन जहां हम लोग जा रहे हैं कुएम टूर वहां से आगे हम लोग जाना वल पर आई तो थोड़ा सा हिली एरिया है तो अभी यह हुआ कि हम लोग किस तरीके से अड़ेस्ट करके चलेंगे तो करीब घर से हम लोग निकले थे दस बजे और अभी बज़ रहे हैं पौने बारफ और करीब वाइट फिड्स से यहां तक 45 किलोमेटर से आसपास था तो पौने दो गंटे लग गया आने में और अब हम यहां से आगे निकल ले हैं तो कोयम टूर बैंगलोड से अराउंड 400 किलोमेटर से है और यहां से करीब 350 तो धी होगा रास्ते में डीटेल आपको मैं बताता रहूंगा आए चलते हैं तो दोस्तों करीब 200 किलोमेटर हम लोग आज चुके हैं और मेरे पीछे आप देख सकते हैं यह एक हैश्पी पेट्रोल बंक है तो एक ब्रेक के लिए रुग गया है घर से हम लोग कुछ यह पराठा और चाय लेकर रहे थे तो फुड़ा सा नास्ता किया जा रहा है उसके बाद फिर आगे निकलते हैं बाकी इशान के साथ बैठा में और हम लोग इस टाटा पंच में एक दम नहीं का रहे ब्रेंडेड न्यू जस्ट वर्मंथ ओल्ड और परफॉर्मेंस काफी अच्छा है बहुत मजा रहा है चलाने में तो बस पांच मिटें आपर ब्रेक लेते हैं उसके बाद फिर आगे निकलते हैं कुछरा में ऊचलाने में प्लॉप जब बसे कोलान मजा रहे बादा़ एहाँ बुछ स्टेंगे को हपना हैं एवस्णी लेक आप ईत्र ît नहीं को छाह है मैं । इसे रहते हैं मैं । कर दो कर दो कर दो तो यहां पर पेट्रोल भी हम लोग ले रहे हैं और तमिलाडू है यह 1.03 रूपीज पर लीटर अभी पीछे एक जेगा रोके थे लेकिन वहां पर सिर्फों कैश ले रहा था तो थोड़ा समा पर लिया था बाकी यहां पर अब हम लोग हुआ तैंक फुल कर आगर आगे निकल लाया है चलिए आगे जिलता है तो बॉर्निंग गाईज इस सुबह हो गई है और टाइम हो रहा है शिक्स तो बीच में थोड़ा सा नीद लगए थी और काफी ब्रेक लिया मैंने हलाकि मेरा फ्रेंड्स मुझसे आगे चलना है और आल्मोश तो पहुंच चुका है मैं थोड़ा सा पीछे हूं तो अभी यहां पर एक पेट्रोल बंग था यहां पर फिर से पेट्रोल लिया है और थ का वाश्रूम था तो बच्चों को थोड़ा सा वाश्रूम जाना था अब यहां सब लोग वापस निकल लाएं और चल लाएं इशाफ फार्मडेशन की तरफ कि यहां से करीब 100 किलोमीटर के आसपास और बचा हुआ है और वन एंड़ाफ की जन्नी दिखा रही है तो वहां पर हम लोगों ने उनका कॉटेज बूग किया हुआ हाला कि उसका चेक-इंट टाइम और थर्टी का है और प्लान हमारा रात का निकलने का हो गया था तो मैंन उनों ने साफसाब बना कर दिया बोला कि पूरा कोर्टेज फूल है और आपने जिस टाइम पर दिया है उसी टाइम पर आप चेक-इंड कर सकते हैं और फ्रेंड को को पर आए था तो उसने कहीं बगल में होटल लिया है तो हम लोग भी वहां पर चल लाए है और ट्राइग आप है तो हम लोगया है तो दोस्तों फाइली हम लोग आचुके हैं कोयम बटूर और यहां से 50 km के आसपास और है आधी होगी और अभी मैंने आलोग को फोन किया और उन्हीं होटल में चेक इन कर चुपा है तो उसने बात की लेकिन वो लोग भी फुल दे कर चार्ज कर रहा है अलाकि बचर तो दी गटे ही टेरना है तो फाइली हमने ये डिसीजर ली आए कि डारेक्ट ही चलना है हम लोग आदी होगी और अलोग जो है वो भी डारेक्ट आएगा करीब बार बजे तो अम लोग वह आँ बहुचेंगे वो भी प्रिकफास्ट करते हैं वहाँ पर आएगा बाकी बच्चे सारे उड़ गया है और कापी एक्साइटेड है ये लोग वस्पने नहीं मेरे सब बाकी आपको आगे दिखाते हैं तो दोस्तों एक सी ब्रेक के लिए हम लोग रुग गया है और बच् सब्सान कर दिये थे तो यहां से अभी 50 किलो मिटर क्यास पास और है न और वहीं पर हम लोग पहुंचेंगे दो मीटर दस बज़े तक पहुंच जाएंगे तो पुरा दिन हमारे पास रहेगा सो भी सकते हैं दो पर में पदर बाई सुबह चार पांच बे निकलते तो पहु लोगों ने रात में ट्रेविलिंग स्टार्ट कर दी और अभी फिलाल पहुंच जाएंगे तो पूरा दिन अच्छे से देख सकते हैं आज सरह काफी बड़ा है अंदर लेकिन जो मारे साथ मेरा फ्रेंड था मैंने बताया उसको रूम नहीं मिला तो उसने फाइली वहां प मारे ऐत्व कम капropol पर असथिर जी का मंदिर आले है का राए शियन का पताव तुम आदी ओगी आधि होगी क्या रहत रहे हो यह वहां पर अच्छार जैंदिक का मंदीर वैं का जारोंwiadou तुम आदी योडी वी चे आदे अच्छा और इशान कहा है इशान कहा है इसके साथ है इशान गर पे नहीं है आलोग अंकल के साथ है न अधिक गाड़ी तुम्हारी कैसे चल लेए ती गाड़ी दम जब जब जच चल लेए थी कोई तकलीफ नहीं थी साथ 110-120 तक हमको लग रहा है जा रही थी कोई बिना किसी वाइब्रेशन के पुरा कमपर्ट था रात में भी जड़नी हुई सुबा भी जड़नी हुई कोई दिक्कत नहीं है हाइवे पर और वाकी सीटी में तुम चला है हमको कोई ऐसा तकलीफ मैसूस नहीं हुआ आटोमेट अलने काम करन Нாुच कोई जड़ना कहता है करे माड़नी जड़ने करता मताुच करता है है इए चलिएपी को बक्री मेंदेती माफनी स्पाइब है एक काम करन दो तो दोस्तों सेवेंटीन किलोमेटर रहे गया है इशा फांडेशन और थोड़ा सा मिस्टेप हो गया हम लोगों से कि बाइपास पकड़ना था लेकिन गल्टी से आगए कोएंबटूर सीटी के अंदर और काफी घुमा कर यह लेकर आया है तो बस सिर्फ 20 मिनिट्स का रास्ता और रहे गया है उसके बाद हम लोगों पर पहुंँ जाएंगे बाकि यह रोड काफी अच्छा है सिनिक भीव है औ आपी अच्छा लगरा है स्रोड पर तो दोस्तों आपने देखा यह गेट था पीछे और आगे यह रास्ता जारा अश्रम की तरफ ध्यान लिंगा जिसको कहते हैं और काफी भीड लग रही है और राइड साइड में आप देख सकते हैं यह पार्किंग बनी हुए यह बसनस की और थोड़ा दूर का रास्ता और है बहुत ही खुबसूरत चारोतरफ पहाडियों से घिरा हुआ यह जगह आदी होगी बहुत दिन से प्लान था फाइनली आज हम प्लान पेया जुगए है यह लोग पिर वापस इढ़ा इस है? दूए खेंगा है न है व Whoo Whoo 不好 ऐन प्रवनकुमार मिष्रा थेअ डियर सहाओ और भी तिल कर दो लाइन मेंत भुई है जलकल यूख अपलेडá जEL कीज़ से लोगवन आ कि आ बरी तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुच गए इशाफ फांडेशन और जैसा कि मैंने बताए मैंने कॉटेज बुक किया हुआ है और मेन आदी योगी का स्टेचू जो मैंने भी आपको दिखाया था उसी के बगल में कॉटेज है तो पहले हम लोग वहां कॉटेज में गए और वहां पर हमें चेकिन करना था तो सिक्यूरिटी गाड ने बताया कि कॉटेज की पार्किंग अलग से है आप वहां पर जाएए पार करके आए और बाकी मेरी फैमिली मेंबर्स को वहां पर रोक लिया वो लोग चेकिन कर रहे हैं और विश्टर पार्किंग अलग है की चीजें देखेंगे इस वीडियो में इतना ही बाकी वीडियो नेक्स पार्ट में आप देखते रहे हैं तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइम है चैनल मिलते हैं जल्दी तब तक के लिए टेक केर बाए बाए